जब व्यक्ति अपने कर्म के साथ कुछ इस तरह की स्वीकारोक्ति लेकर आता है कि जो भी सामने है उसे अपनाना ही है और उसके साथ में बढ़ना ही है, तब उसकी छवि, उसकी आभा, उसका आकर्षण एक अलग रंगत के साथ में होता है। वृषभ राशि के महानुभावों के लिए जो शनिदेव की स्थितियां अब दशमस्थ प्रवेश कर चुके हैं, कुछ ऐसी ही भागदौड़, कुछ ऐसी ही विलक्षण आभा अब आप निरंतर अपने साथ लेकर चल रहे हैं। उत्तरोत्तर बलि केंद्र में शनिदेव, देवगुरु बृहस्पति स्वराशि स्थान में, मंगल का मार्गी हो जाना और उसी समय प्रवाह के साथ में सूर्यदेव का कुंभस्थ प्रवेश करना फरवरी 2023 में, या यूं कहें कि मासिक राशिफल के रूप में फरवरी 2023 के साथ किस तरह की फल सूचनाओं को सामने रखेगा, इसका समग्र चर्चा वृतांत लेकर हम आप सभी के सम्मुख यहाँ उपस्थित हैं। सर्वप्रथम ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन और उसके बाद नवग्रह और बारह भावों के साथ जुड़ी हुई स्थितियों का यहाँ विवेचन। आप देखिएगा कि चंद्रमा का प्रभाव 1 एवं साथ ही साथ 26, 27, 28 फरवरी 2023 के साथ वृषभ राशि स्थान में रहेगा। मंगल यहाँ वृषभ राशि स्थान में ही अब मार्गी होकर चलायमान है, एक तरह से द्वादश और सप्तम भाव के अधिपति प्रथम भावस्थ क्रम के साथ में। वहीं षष्ठ में केतु, द्वादश में राहु की स्थितियां बनी हुई मंगल राशि स्थान में, तो वहीं पर बुध 7 से 27 फरवरी 2023 तक के अंतराल में मकरस्थ रहने वाले होंगे। शुक्र की स्थितियां 15 फरवरी 2023 तक कुंभ राशि स्थान के साथ में गतिमान है, तो वहीं शनिदेव अब उत्तरोत्तर बलि केंद्र के साथ में निरंतर गतिमान। सूर्यदेव की स्थितियां कुंभ राशि स्थान के साथ में एक तरह से चतुर्थेश का जो आधार है वो 13 फरवरी 2023 के बाद से ही यहाँ दशम भावस्थ क्रम में रहेगा। देवगुरु बृहस्पति लाभेश होकर लाभ भावस्थ क्रम में निरंतर तौर पर गतिमान। तो हम शुरुआत करते हैं प्रथम भाव के साथ। गौर कीजिएगा कि जो प्रथम भाव में मंगल की स्थितियां हैं तथा प्रथम भाव के जो अधिपति शुक्र हैं वो स्वयं यहाँ टेंथ हाउस के अप्रोच के साथ में कंटिन्यूअस नोट पर चलते हुए उसके बाद में उच्चस्थ भी हो जाएंगे, तो एक तरह से 3-11 का संबंध बनाएंगे। जो आत्मविश्वास है वो कामकाज में झलक रहा है। जो निर्णय ले लिए हैं अब वो सही सिद्ध होने की तरफ जा रहे हैं। भले ही जॉब में चेंज की पोजीशंस थी जहां पर डाउट थे, भले ही बिजनेस के साथ में जो भी आपने डिसीजंस लिए थे वहां पर लोगों के द्वारा भ्रम दिए जा रहे थे, उनसे मुक्त होकर अब जीवन लगातार गतिमान है। आप इस बात पर भी यहां पर गौर करते चले जाइएगा कि जो यहां मंगल की पोजीशंस बनी हुई है वो एकदम क्लैरिटी से यह भी दर्शाती है कि आप आईटी फील्ड में किसी भी इंटरव्यू की तरफ जा रहे हैं, आप यहां प्रेजेंटेशन की तरफ कोई डिसाइसिव बेसिस के ऊपर जा रहे हैं, जहां से भावी जीवन का एक तरह से नया मार्ग प्रशस्त होगा।
वहां पर 4-10 का शुक्र का बनता हुआ संबंध अद्भुत आभा देता है। मेडिकल फील्ड के साथ में भी मंगल की स्थितियां तेजवान है। सबसे प्रमुख बात यह है कि अनुशासन पर जो शासन स्थापित करके चलना होता है, व्यक्ति इतना डिसिप्लिन है कि जो भी कार्य सामने आ रहे हैं वो समय पर ही वो पूर्ण करने के लिए प्रतिबद्धता में भी है और उसी रोटेशन के साथ में चल भी रहा है। ये ताकत आपके साथ में बनी हुई, परंतु ये जरूर याद रखिएगा कि जो भी निर्णय आप लेते हैं उसमें स्वयं को हितैषी लोगों के साथ में चर्चाओं में जरूर लेकर चलने वाले हों। मंगल ओवर कॉन्फिडेंस भी बहुत जल्दी देते हैं। तो वहीं 1 फरवरी 26, 27, 28 फरवरी के साथ में चंद्र मंगल का लक्ष्मी योग भी बनेगा। इन दिनों के साथ में आपके लिए कोई भी ऑफर आते हैं तो उसको और तेजी से स्वयं के लिए स्वीकार किया जा सकता है। ये एक बात भी खुद को बारंबार आप बताइएगा। कुल जमा जोड़ इंटरव्यू के लिहाजा, मीटिंग्स के लिहाजा ये टाइम एक अलग पॉजिटिविटी को रेप्लिकेट कर रहा है। तो वहीं पर हम अगर द्वितीय भाव की चर्चा करते हैं, अब एक महत्वपूर्ण बात सामने आती है। धन भाव के अधिपति और साथ ही साथ में वाणी कुटुंब भाव के अधिपति यहाँ नवम भाव में रहेंगे। 6-8 का संबंध इतना बेहतर नहीं है, उस संबंध के साथ में रहेंगे। तो वहीं बुध की एक और स्थिति प्रमुख तौर पर समझने की आवश्यकता है कि जब बुध यहाँ शनिदेव के राशि स्थान में रहेंगे तो कोई मेजर रिफ्लेक्शन के साथ में नहीं है। इसी वजह से धनागमन में तीव्रता जरूर है, परंतु व्यक्ति कई बार एकदम स्पेसिफिक क्लैरिटी नहीं लेकर आ पाता है कि वो किस रास्ते पर जा रहा है और कैसे उसके लिए संभावनाओं का उदय है। इसी वजह से बारंबार स्वयं को यह समझाइएगा कि जो धनागमन हो रहा है उसको निवेश की तरफ कैसे लेकर जाना है, खुद पर किसी भी तरीके का डाउट नहीं रखना है, क्योंकि जब भी सूर्यदेव के साथ में बुध होंगे वो ताकत अलग रहेगी। हालांकि शुरुआती 12-13 दिनों के लिए सहयोग है, परंतु उसके बाद में बुध के साथ में ऐसी कोई पोजिशनिंग नहीं जुड़ी हुई है। इसी वजह से संभलने की जरूरत है। व्यक्ति यहां पर वाणी पर भी पूरे तरीके से अपना नियंत्रण नहीं रख पाता, ऐसे समय में कमिटमेंट कर जाता है जिसकी आवश्यकता ही नहीं होती। पारिवारिक जनों के साथ में रूखे व्यवहार से बचिएगा। जहां पर हमारी प्रेजेंस के रिक्वायरमेंट है हम पूरी ही ऊर्जा के साथ में जाने वाले होंगे। हालांकि शुरुआती 12-13 दिनों के लिए आपकी जो फिलोसॉफिकल ड्रिवन अप्रोच है वो लोगों को प्रभावित एवं आकर्षित भी करने वाली रहेगी। कोई रुपया पैसा अटका हुआ था या फिर कोई भी इंसेंटिव आदि लंबे समय से अटकाव की तरफ था, किसी ऑर्गेनाइजेशन में कार्य किया, वहां से सैलरी लंबे समय से मिल नहीं पाई, छोड़ भी दी, तब भी वो लगातार जद्दोजहद चल रही है। इस महीने वहां से कुछ सकारात्मक संकेत आपके लिए मिल सकते हैं, परंतु लगातार वहां प्रयासरत रहकर चलिएगा। चर्चा पराक्रम भाव की।
आप ये देखें कि देवगुरु बृहस्पति अपने उच्च राशि स्थान को देखते हुए, वहीं बुध की स्थितियां भी यहाँ पराक्रम भावस्थ क्रम को देखते हुए, एक बात बारंबार स्मृतियों में रखिएगा, कोई प्रमोशन अटकी हुई थी वहां आपको कुछ शर्तों के साथ में वो मिल रही है। यदि शर्तें मानी जा सकती है तो फिर बढ़ने से खुद को रोकना नहीं चाहिए। यहाँ छोटी यात्राओं से संबंधित कामकाज और निरंतर तौर पर चलती हुई शनिदेव की स्थितियों की वजह से भागदौड़ आपको यहाँ पर बेटरमेंट के प्रोस्पेक्ट कंटिन्यूअस नोट पर देते हुए प्रतीत होगी। ये भी याद रखें कि यहाँ आपके पराक्रम का जो क्रम है वो वृद्धि की एक अलग आभा के साथ में चलने वाला हो जाता है। जहां पर कोई निर्णायक कार्य आपको इस वजह से सौंपा गया कि आप उसको पूरा नहीं कर पाए और आपको कोई और रास्ता दिखा दिया जाए, वहीं आप अड़िग हो गए कि नहीं, यहां तो खुद को प्रूव करके दिखाएंगे, भले ही बाहर के रास्ते के साथ में चलना पड़े कोई दिक्कत नहीं, परंतु यहां से खुद को प्रूव करके चलेंगे और फिर भले कोई भी चेंज आता है उसको एक्सेप्ट करेंगे। जब व्यक्ति इस मनोवृत्ति के साथ में होता है वो अलग तीव्रता के साथ में होता है। ये ही एक अप्रोच आपके साथ में कंसिस्टेंसी से बनी हुई। वहीं चर्चा करते हैं चतुर्थ भाव की। चतुर्थेश होकर सूर्यदेव तेरह फरवरी के बाद दशम भावस्थ क्रम में रहेंगे। शुरुआती स्तर के ऊपर भूमि संबंधित कामकाज में ठीक ठाक तीव्रता, उसके बाद में और अधिक तेजी यहां आपको व्यवस्थित करते चले जाती है। मंगल भूमि सुत होकर भूमि भाव पर अपनी दृष्टि रखते हुए शनिदेव जो पुरानी भूमि के अधिपति हैं, वहीं सूर्यदेव की जो दृष्टि अपने राशि स्थान पर रहेगी। शुक्र जो व्यक्तिगत जीवन के अंदर भौतिकता का एक आलंबन लेकर आते हैं, ये सारी ही स्थितियां आपके लिए गेनफुल है। इंटीरियर डिजाइन संबंधी कामकाज हो गया, कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज हो गया, रियल एस्टेट की कोई भी अन्य विधा हो गई, उन क्षेत्रों के साथ में आपकी तीव्रता देखते ही बनती है। इसमें कोई भी नकारात्मक पक्ष यहां मौजूद नहीं है। और वहीं आप बारंबार स्वयं को ये भी समझाते हुए चलिएगा कि हार्ट को रिलेट करती हुई जो प्रॉब्लम्स चल रही हैं उनके प्रॉपर बेस के ट्रीटमेंट और सॉल्यूशन की तरफ ज़रूर जाया जाए। ये समय सकारात्मक है, इसी वजह से ऐसे समय को अपनाकर जब भी व्यक्ति अपने स्वास्थ्य के साथ में एक अलग समग्र सकारात्मकता लेकर चलता है तो खुद को और अधिक स्थिर करता चला जाता है। ये प्रतिमान भी आप अपने साथ में स्थापित करके चलिएगा। इस बात पर भी पूर्णतया आप गौर करने वाले रहें कि जो वाहन संबंधी कामकाज है, एजेंसी लाइन संबंधी कामकाज है, वहां तेरह फरवरी के पहले यदि आप हामी भर के चलते हैं तो और अच्छे परिणामों की उम्मीद स्वयं के लिए की जा सकती है। रुकावट और बाधा बिल्कुल भी नहीं। वहीं पंचम की चर्चा करें तो शिक्षा के लिहाजा वृषभ राशि के जातकों के लिए यह समय अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि पंचम का आधिपत्य नवम के साथ जुड़ा हुआ देवगुरु बृहस्पति भले ही शत्रु राशि स्थान को देख रहे हों, परंतु अपनी तीव्रता को यहां दिखाने वाले होते हैं, क्योंकि यहां का कारकत्व उनके पास है। इसी वजह से मैनेजमेंट की एजुकेशन हो गई, आप लिटरेचर संबंधी किसी भी विधा में हैं, आप लेखकीय स्थितियों के साथ में चल रहे हैं, आप यहां विदेश संबंधी शिक्षा की ओर जाना चाहते हैं, कोई भी क्षेत्र विशेष जो कि शिक्षा के संदर्भ के साथ में व्यक्ति को लेकर चलता है, भले ही वो अध्ययन हो या फिर जीविकोपार्जन, दोनों ही स्थितियों के साथ में यहां पर आपके लिए पॉजिटिविटी के प्रोस्पेक्ट्स रहेंगे। ये बात स्मृतियों में रखिएगा कि यहां आपके लिए मुख्यतया जो स्टॉक मार्केट को रिलेट करते हुए अप्रोच होती है वो कंसिस्टेंसी से पॉजिटिविटी के नोट देती चली जाएगी। और जो आप लंबे समय के निवेश की तरफ जाना चाहते हैं, ये समय आपके लिए सकारात्मक है। वहीं पर जो महिलाएं संतान सुख की ओर अग्रसर हैं, इस महीने को काफी बेहतर कहा जाएगा। सिस्टमेटिक अप्रोच में पुनः कामकाज की तरफ जाना, खुद को एक स्थिरता देकर रखना, ये सारे ही मानक यहाँ आपके साथ में स्थापित हैं। तो वहीं पर यह भी याद रखिएगा कि आप बहुत लंबे समय बाद स्टॉक मार्केट में या इन्वेस्टमेंट की किसी और पोजीशनिंग में खुद को जोड़े हैं तो ये अंतराल काफ़ी हद तक सकारात्मक है और अब निरंतरता रखी जा सकती है। वहीं यात्रा षष्ठ की, षष्ठ के अधिपति शुरुआती तौर पर जब तक दशम में रहेंगे व्यक्ति अपने स्वास्थ्य को संभाले रहता है, परंतु षष्ठात षष्ठ जब हो जाएंगे, शुक्र भले ही उच्चस्थ होंगे, डायबिटीज संबंधी परेशानियों से और साथ ही साथ में स्टमक को रिलेट करते हुए जो प्रॉब्लम्स होती है उससे संभलें। नर्व्स को रिलेट करते हुए इश्यूज जो कंसिस्टेंसी के साथ में डिस्टर्ब कर रहे हैं, रेगुलर एक्सरसाइज हो गया, खुद को लगातार योगा प्राणायाम के साथ में जोड़ना हो गया, जो रूटीन व्यक्ति विशेष को चलायमान रखता है शारीरिक स्तर पर, उसको अपनाकर चलने की पूरी पूरी आवश्यकताएं यहाँ पर बनी हुई है। ये बारंबार हम आपसे कहना चाहेंगे। और ये भी याद रखिएगा कि शत्रु पक्ष यहाँ हावी होने का प्रयास कर सकता है, परंतु आप जहाँ डिप्लोमेटिक होते हैं, स्थितियों को संभालने की ओर होते हैं, वहीं से एक पॉजिटिविटी आती चली जाती है। एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज में ये पूरा ही महीना आपके लिए हितगामी स्थितियों को लेकर है। वहीं यदि हम सप्तम भाव की चर्चा करते हैं तो सप्तम के अधिपति प्रथम भावस्थ क्रम में रहकर पुनः यहाँ सप्तम को एवं देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि व्यापार भाव पर रहेगी। व्यापारिक स्तर के ऊपर यहाँ हैंडीक्राफ्ट, टिम्बर संबंधी कामकाज, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट संबंधी कामकाज, फार्मास्यूटिकल संबंधी क्षेत्र विशेष, क्योंकि शनिदेव की भी दृष्टि यहाँ सप्तम भावस्थ क्रम के साथ में है, जिसकी वजह से ये ताकत और ये आभा और अधिक आपके लिए बढ़ती चली जाती है, रोकने वाली नहीं होती किसी भी स्थिति को। और इस बात को याद रखिएगा कि आप कोई बड़ा और नया इनिशिएटिव लेना चाहते हैं, ये महीना एक अलग सकारात्मक पक्ष को सामने रखता है। उस इनिशिएटिव के साथ में रिस्क भी है। आप जॉब से बिजनेस की तरफ जा रहे हैं, आप बिजनेस कर रहे हैं, किसी और पार्टनर को जोड़ रहे हैं, ऐसी स्थितियों के साथ में व्यक्ति पूरी ऊर्जा रखे। प्रोपराइटरशिप से जब कंपनी की तरफ बढ़ना होता है, किसी ऑर्गेनाइजेशन की शेप देना होता है, ऐसी ग्रही व्यवस्थाएं व्यक्ति को बहुत ज्यादा सहयोग करने वाली हो जाती है। इसमें कोई भी और फोल्ड मौजूद नहीं।
गृहस्थ पक्ष के साथ में विवाद जो कि कई बार जीवन की हिस्सेदारी के रूप में आते हैं, इससे अधिक चिंताओं की आवश्यकता नहीं, क्योंकि बृहस्पति की जो नौवीं अमृतमयी दृष्टि है वो भी पुनः व्यक्ति विशेष को काफी हद तक भीतर से संगठित करती चली जाती है। और साथ ही साथ में आप ये भी देखिएगा कि बिजनेस पार्टनरशिप के साथ में आप काफी हद तक स्वयं को स्थिर करते चले जाएंगे। अष्टम की चर्चा करें तो अष्टम के अधिपति लाभ में है। आपका हुनर साथ ही साथ में विदेश संबंधी कार्यों के साथ में जो पूंजी निवेश आपने किया था वो लाभ की तरफ, आउटसोर्सिंग संबंधी किसी भी कार्य क्षेत्र के साथ में आपका हस्तक्षेप है जो कि विद्या अध्ययन संबंधी कार्य में भी जुड़ा हुआ है, या फिर ऐसा कोई भी वर्किंग प्रोस्पेक्ट जो कि IT field के अंदर एडवांस पोजीशन में चला करता है, ये एक स्पष्ट संकेत आपको सहयोग देता है। और वहीं आप ये भी देखिएगा कि इस समय की प्रमुख प्रवृत्ति के साथ में एक और बात याद रखी जाए कि आप जो खुद को एक अलग प्रगति अपने कार्य के साथ में देना चाह रहे थे, एकांत के साथ में अपनी मित्रता को बढ़ाइएगा, वहीं से आप बड़ी गेनफुल अप्रोच भी लेकर आ सकते हैं। दुविधा दूर दूर तक भी नहीं है। विदेश संबंधी कार्यों में प्रगति के प्रतिमान बने हुए हैं। नवम भाव, नवम भावस्थ क्रम में तो बुध रहेंगे, गौर करें, क्योंकि धन और पंचम के अधिपति नवम में है। परंतु दूसरी विशेष बात यह है कि नवम के अधिपति अब दशम के साथ में है। भाग्य को कर्म का पूरा पूरा सहयोग मिलता चला जा रहा है। इसी वजह से ये बात स्मृतियों में रखने की जरूरत रहेगी कि आपके लिए यहाँ पर जो भाग्य का सहयोग है वो भी बना हुआ, विजुअलाइज करने की अप्रोच भी बनी हुई। शुरुआती तौर पर जो खुद की फिलॉसफी है वो ये बताती है कि मुझे अपने नैतिक आधार के साथ चलना है, इधर उधर नहीं होना है। वहीं जो आप मैन्युफैक्चरिंग संबंधी कामकाज, इंडस्ट्रियल बेसिस के ऊपर, लॉजिस्टिक्स, ट्रांसपोर्टेशन संबंधी कामकाज में एक नया लेवल एस्टेब्लिश करना चाह रहे थे, भले ही रेस्टोरेंट संबंधी क्षेत्र हो, क्योंकि शुक्र की स्थितियां भी शनिदेव के साथ रहेगी, प्रभावी तौर पर ये आभा आपके साथ में बनती है। परंतु कई बार व्यक्ति कुछ ऐसी आदतों का शिकार हो जाता है जो उसको एडिक्शन की तरफ लेकर जाती है, उससे भी आप पूर्णतया संभलें, ये एक निवेदन आपसे हम करना चाहेंगे। वहीं आध्यात्मिक शक्ति का प्रवाह भीतर बहुत अच्छे से मौजूद है। योगाभ्यास के माध्यम से आप किसी भी तरीके की आर्थिक स्थिति को संबल देना चाहते हैं तब भी नवम भाव आपके लिए एक पॉजिटिव अप्रोच को कंटिन्यूअस नोट पर लिए हुए है। दशम भाव, ये यात्रा विलक्षण और अद्भुत है। शनिदेव जब भी दशम भावस्थ होते हैं व्यक्ति को भागदौड़ की अद्भुत ताकत मिलती है। कार्य सामने है और हम भी साथ में हैं, ये जब व्यक्ति स्वयं को कहता है तो वो रोकता और थकता नहीं है। हालांकि स्वास्थ्य में जो षष्ठ भाव के साथ चर्चा हुई थी उसे थोड़ा सा आप संभलिएगा, इसके अलावा दुविधाएं नहीं। यहाँ खुद को जो मैनेज करके चलना होता है, जोश खरोश के साथ प्रत्येक दिन को जीवन में उपयोगी बनाना होता है। प्रत्येक क्षण जब व्यक्ति को हर्ष के अनुभव के साथ कर्म की प्रतिध्वनि देता है तो व्यक्ति मल्टीप्लिकेशन के साथ में लोगों को भी बहुत कुछ देने वाला होता है।
एक ताकत आपके साथ में लगातार उपस्थित है। और वहीं आप इस बात पर भी गौर करते चले जाइएगा कि जो कर्म क्षेत्र में आप अपनी उज्जवल धारा को बनाकर रख रहे हैं वो ही आपके जीवन का चरमोत्कर्ष है। नवम से शनिदेव दशम की यात्रा तय कर चुके हैं, ये उत्तरोत्तर बलि केंद्र है। इसी वजह से कोई रुकावट अब अपने मन के भीतर आप महसूस करने वाले बिल्कुल भी नहीं रहे, ये एक प्रमुख निवेदन। और वहीं पिता के साथ कामकाज में कुछ हद तक अभी भी कंट्रोल्ड अप्रोच लेकर चलने का प्रयत्न आप जरूर करें। लाभ भाव में देवगुरु बृहस्पति कारक भाव की हानि करते हैं, क्योंकि इनका कारकत्व भी देवगुरु बृहस्पति के साथ ही जुड़ा हुआ है। परंतु विशेष बात यह है कि यहाँ संतान पक्ष को लेकर बड़े निर्णय में सहूलियत रहेगी, क्योंकि देवगुरु की दृष्टि यहाँ पंचम पर भी और सप्तम पर भी गृहस्थ को भी समझाना होता है कि बच्चे जो निर्णय ले रहे हैं वो ठीक है, विरोध खत्म करके उनको आगे बढ़ाना होता है, मन के भीतर के संशय से मुक्त होकर उनको आगे लेकर जाना होता है। वो ताकत और वो आभा अब आपके साथ यहाँ गतिमान है, कोई भी दिक्कत और दुविधा के सिरे मौजूद नहीं है। वहीं द्वादश भाव की ओर चर्चा को लेकर चलें, द्वादश के अधिपति प्रथम में है राहु। यहाँ द्वादश में अभी भी संशय की स्थितियों को बनाए हुए हैं, मन के भीतर भ्रम निकल कर आने वाले होते हैं, उससे संभलें। जो भी यहाँ पर आपके लिए कार्य क्षेत्र के साथ में विवाद बने हुए थे, खुद को जितनी ठंडक के साथ रखेंगे, जितना ऐसी स्थितियों से स्वयं को संभालेंगे, उतना बेहतर है। शनिदेव की भी दृष्टि यहाँ द्वादश भावस्थ क्रम के साथ में सत्रह जनवरी के बाद रहेगी, जिसकी वजह से खर्चों की अधिकता सामने आ सकती है। कैसे उससे संभलना है वो कार्य प्रयोजन भी अपने लिए आप लगातार बनाकर रखने का प्रयत्न करते चले जाइएगा। ये स्पष्ट संकेत भी स्वयं के लिए आप मानकर चलते हैं तो ज़्यादा अच्छा। हनुमंत उपासना के साथ में जीवन अब भी जुड़ा रहे। शिव उपासना एवं आराधना मन के भीतर के भय को पूर्णतया समाप्त करने का एक माध्यम है, वहाँ पर भी स्वयं को आप जोड़िएगा तो वहीं जो भी महानुभाव यहाँ केमिकल संबंधी कामकाज में हस्तक्षेप रखते हैं उनके लिए अधिक तीव्रता सामने निकल कर आ सकती है। तो ये था वृषभ राशि के जातकों के लिए फरवरी 2023 का मासिक राशिफल। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।